नमस्ते, जय माता दी, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं आप सभी के साथ फिर से अपना सुबह-सुबह का रूटीन शेयर कर रही हूँ। तो मतलब मॉर्निंग रूटीन ब्लॉग। तो बहुत ज़्यादा मेरी बहनों ने, मेरे भाइयों ने बोला था, दीदी मॉर्निंग रूटीन का वीडियो एक बार फिर से बनाइए। मैंने बहुत पहले, दो ढाई महीने पहले एक मॉर्निंग रूटीन ब्लॉग शेयर किया था, जिसे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद किया गया था। तो मुझे फिर से बोला जा रहा था, जो शहरों में मेरी बहनें रहती हैं ना, उन सबों को गांव की वीडियो बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आती है। कुछ लोग मुझे कहते हैं, दीदी आपका गांव बहुत अच्छा है, मेरा मन कर रहा है घूमने आने का, तो ज़रूर आइएगा आप सभी घूमने। तो सुबह-सुबह का ही समय है, देखिए अभी बाहर सब लोग सो रहे हैं। गांव में ऐसे ही होता है, कुछ लोग बाहर सोते हैं, कुछ लोग अंदर सोते हैं। ज़्यादातर लोगों को बाहर सोना ही पसंद है। और सुबह उठी हूँ मैं, बिल्कुल अभी अभी उठी हूँ। सबसे पहले मैंने ब्रश किया। ब्रश करने जब मैं उठती हूँ सुबह ना, तो सबसे पहले मुझे ब्रश करना होता है, क्योंकि मेरी आदत है, जब तक मैं ब्रश नहीं करती ना मुझे अच्छा नहीं लगता। मतलब बार बार मैं थूकती रहती हूँ, मुझे अजीब सा लगता रहता है। तो इसलिए मैं जब उठती हूँ ना, सबसे पहले ब्रश करती हूँ। मेरा पहला काम यही होता है, ब्रश करती हूँ और फिर अंदर आती हूँ। ब्रश करने के बाद अभी देखिए क्या कर रही हूँ, जो शाम के बर्तन है ना, शाम को वैसे बर्तन धुल लेती हूँ। कभी-कभी ऐसा होता है कि नहीं जैसे कर पाती हूँ, बाबू ज़्यादा तंग करने लगता है तो नहीं कर पाती हूँ, नहीं तो कर लेती हूँ। तो शाम को बर्तन धोने के बाद भी इतने सारे बर्तन रह जाते हैं, अभी और रखे हैं बर्तन। तो बर्तन बच्चे हैं ना छोटे-छोटे, तो बर्तन तो हो ही जाने हैं, तो बर्तन घर में इकट्ठे हो ही जाते हैं। तो जब मैं शाम के बर्तन धो के रख देती हूँ, सुबह उठती हूँ ना, फिर से जो बर्तन इकट्ठे होते हैं उन सबको फिर से एक तसले में इकट्ठे करके रख देती हूँ। फिर मेरा काम शुरू हो जाता है झाड़ू लगाने वाला। अभी मैं झाड़ू लगाऊंगी पूरे घर में, और सब ना अभी सो रहे हैं। और आज का व्लॉग मैंने सुबह के सवा पाँच बजे से शुरू किए हैं। पाँच बजे मैं उठी हूँ और दस मिनट मुझे लग गए हैं उठने में और भगवान जी का नाम लेने में, भगवान जी के सामने हाथ जोड़ने में। <laughs> सबसे पहला काम तो मेरा यही होता है। पहले जब उठती हूँ ना, बिल्कुल बिस्तर के सामने ही भगवान जी की फ़ोटो मेरी पूजा स्थल मेरा वहीं पे है, तो उठती हूँ तो पहले उनके आगे हाथ जोड़ती हूँ, अपना माथा टेकती हूँ, मन ही मन उनका नाम जपती हूँ।
फिर दू, फिर दू, दूसरा काम शुरू करती हूँ, ब्रश वगैरह बाद में करती हूँ। ऐसा करते हैं हम इंडियन लोग। तो यही है मेरा मॉर्निंग रूटीन। और अब मेरा झाड़ू का काम शुरू हो गया है। झाड़ू मैंने लगा दिए हैं, सारे बच्चे अभी सो रहे हैं। माही, मानसी, नैन्सी, माही के पापा, मेरा छोटा सा बाबू, सारे लोग सो रहे हैं और मैं आ गई हूँ गैस साफ़ करने के लिए। आ, शाम को मैं नहीं साफ़ करती हूँ गैस, भूल जाती हूँ, कभी कभी भूल जाती हूँ, कभी कभी आलस भी आ जाती है ना। बच्चा बाबू ना थोड़ा कभी कभी तंग करने लगता है तो ऐसा लगता है जाए अभी रो रहा है इसको सुला दूँ फिर दूसरा काम करूँगी। और जैसे ही उसको लेके खाने पीने के बाद बिस्तर पे लेटी, जहाँ बाबू सोया तो मुझे लगता है चलो जाने दो, सुबह करूँगी, मुझे भी सोना है, <laughs> मैं भी सो जाऊँगी। वैसे हम लोगों को रात में दस सवा दस बज जाते हैं, इसके पहले हम लोग नहीं सोते। कभी-कभी ऐसा होता है कि मैं नौ साढ़े नौ बजे तक मैं रात में सो जाऊँ, नहीं तो शाम हो जाते हैं। तो अभी मैंने गैस को साफ़ कर दिया है और बर्तन को भी इकट्ठे कर दिए हैं, मैंने सब कुछ इकट्ठे करके रख दिए हैं। बस घर में मैं एक इकलौती बंदी हूँ जो घूम रही हूँ इधर उधर। <laughs> सारे लोग सो रहे हैं और सब बच्चे सो रहे हैं। अभी जब उठेंगी ना पारी पारा तो सबको चाय चाहिए, मम्मी चाय रोटी, चाय पाव रोटी। कभी रोट जो शाम की रोटियाँ होती हैं, रोटी भी बच्चे खा लेते हैं, मैं रख देती हूँ। कभी-कभी ऐसा होता है कि नहीं बच पाती है, तो नहीं बच पाती है ना, तो फिर इनके लिए पाव रोटी बनवाना मंगवाना पड़ता है या फिर पूड़ी बनानी पड़ती है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ पूड़ी, क्योंकि मुझे ना शाम को ही मानसी ने, मानसी और नैन्सी दोनों जन ने कहा मम्मी कल चाय के साथ पूड़ी बनाना अच्छा नहीं। वो शाम बोल रही थी कि मम्मी अभी बनाओ, तो मैंने कहा नहीं बिटिया अभी देर हो गई है और शाम को पूड़ी क्या बनाऊँ, सुबह खा लेना तुम लोग। तो मुझे बताने लगी मम्मी अच्छा शाम को ना सुबह शाम को नहीं बनाओ, सुबह चाय और पूड़ी बनाना, फिर हम लोग खाएंगे। मैंने कहा हाँ ये आइडिया बढ़िया है, चलो सुबह बना दूँगी, सब लोग खाना चाय और पूड़ी। और बच्चों के साथ जब चाय और पूड़ी बनती है तो हम लोगों का भी चल जाता है, हम लोग भी खा के अपना बिंदास रहते हैं काफ़ी करके। अच्छा हाँ, मुझसे किसी ने, मेरी बहन ने कहा था दीदी ये जो हैंड पंप है आपका है क्या? तो हमारा नहीं है बहन, ये सरकारी हैंड पंप है। तो जो सामने चाची थी रहती थी, पहले मेरे ब्लॉग में आया करती थी, अभी तो बम्बई में है, उनकी जिक्र मैं करती रहती हूँ। वैसे चाची मेरे ब्लॉग को देखती रहती है वहाँ से, तो उन्हीं के दरवाजे के सामने लगा है ये। अभी मैं बर्तन धो लेती हूँ पहले और फिर बर्तन साफ़ करती में थोड़ा सा मुझे टाइम लग जाएगा, तो उसके बाद मिलती हूँ। और आज का मौसम देखिए सुबह-सुबह का कैसा है, जैसे कोहरा टाइप में है।
तो अभी मैं बर्तन धो के आ चुकी हूँ और कल शाम को ही, परसों ही मैंने गेहूँ को फटक करके पहुँचा दिया था चक्की पे, क्योंकि आटा ख़त्म हो रहा था, एकदम से नहीं ख़त्म हो पाता है, तभी से मैं गेहूँ को साफ़ करके रख देती हूँ ताकि जब तक मैं मेरा आटा बिल्कुल ख़त्म हो उससे पहले मेरा दूसरा वाला आटा पीस करके आ जाए। तो शाम को ही पीस करके आ गया था, रखा था। मैंने सोचा था कि सुबह भरूँगी, क्योंकि जब आटे को भरती हूँ ना तो थोड़ा बहुत उड़ता है, तो मैंने सोचा सुबह उठूँगी तो भर दूँगी, फिर उसके बाद नहाना धोना मेरा शुरू हो जाएगा, तो इसलिए मैंने भर दिया सुबह सुबह। अभी उठते ही मैंने ये वाला काम निपटा लिया है अपना। अब मेरा काम शुरू हो गया है झाड़ू लगाना। अभी झाड़ू लगा लूँगी और सिर्फ झाड़ू लगाने के बाद सीधे मैं बनाने लगूँगी चाय और पूड़ी आज मुझे बनानी है। और आप लोगों, मेरी बहुत सारी बहनें ऐसी हैं कि सच में मुझे यकीन नहीं होता है, इतनी अच्छी अच्छी बातें बोलती हैं कि दीदी आप ना अपनी वीडियो को 20 मिनट या फिर 30 मिनट की बनाया करिए, बहुत अच्छा लगता है ब्लॉग को देखने में, बहुत अच्छा लगता है। मेरा मन करता रहता है कि मैं देखती हूँ जाऊँ। तो बहन आपका कहना ठीक है, लेकिन इतनी लंबी वीडियो नहीं बना सकती हूँ ना। इतनी लंबी वीडियो बनाने के लिए, इतना बड़ा बड़ा वीडियो बनाने के लिए मुझे ढेर सारे रिकॉर्ड वीडियो भी रिकॉर्ड करने पड़ेंगे एक दिन में। और दूसरी बात जो सबसे बड़ी बात है वो है कि मेरे फ़ोन में ना इतनी एमबी नहीं होती है। मैं डेढ़ सौ या फिर दो सौ वाले रिचार्ज करवाती हूँ, तो कभी-कभी दो सौ वाले करवाती हूँ, नहीं तो मैं डेढ़ सौ वाली ही रिचार्ज करवाती हूँ, तो इसलिए इतनी एमबी नहीं होती है। तो छोटी सी मुझे वीडियो दस मिनट, ग्यारह मिनट, कभी बारह मिनट की डालनी पड़ती है।
ये वाली पलटन इधर उठे।
अरे उठा बिटिया हरा, माही मानसी उठ जा, सुबेर होएगा। Mahi good morning, Mahi good morning, Mansi good morning, Mansi good morning. नहीं बोलोगी अबे?
तो ये देखिए मानसी हमारी उठ गई है और नैन्सी भी उठी हैं। नैन्सी इधर बैठी हुई है संदूक पे, दिखाती हूँ आप सभी के कैसे चढ़ के बैठी हैं। ये देखिए <laughs> यहाँ पे चढ़ के संदूक के ऊपर बैठी हैं। तो मैंने अपना शुरू कर दिया है किचन का काम, मतलब चूल्हे पे आ गई हूँ मैं। और एक तरफ मैंने रखा हुआ है चाय बनने के लिए और एक तरफ आटे को गूँथ करके मैंने रख दिया था थोड़ी देर के लिए फूलने के लिए। वैसे फूलने के लिए नहीं रखती हैं जैसे, तो खूब अच्छी तरह से मुझे उसे आटे को लगाना पड़ता है। तो पूड़ी मेरी बननी शुरू हो गई है और बच्चे उठ रहे हैं। तो मैंने इन सबको कहा जाओ बेटा सब लोग दातून करके आओ, मंजन करके आओ, हाथ मुंह अच्छे से साफ़ करके आओ, फिर सबको चाय देती हूँ। और मेरे बच्चों की ना आदत है, इन सबको ना उठते ही चाय पूड़ी चाहिए या फिर चाय पाव रोटी चाहिए। रोटी शाम की जो बनी होती है उसे भी कभी-कभी खा लेती हैं जब बचती है तो। वैसे शाम को मैं इतनी नहीं बनाती हूँ कि सुबह बच जाए, बचती है तो मैं गौ माता को खिला देती हूँ, एक मैं डेली देती हूँ। तो जब जब नहीं बचती इन लोगों के लिए पाव रोटी मंगवाना पड़ता है। और मेरे बच्चों की ये आदत है कि उठते ही ना इन सबको चाय चाहिए, चाय, चाय के साथ पूड़ी रोटी या फिर पाव रोटी इन सबको चाहिए। ये देखिए नैन्सी और माही इधर है, मानसी वो बैठी है कोने में दीपक करके, क्योंकि इनको ना फीवर है तो तबीयत ठीक नहीं, इसलिए करिए मम्मी।
नमस्ते, गुड मॉर्निंग। तो अभी मैं हो चुकी हूँ फुर्सत और हम लोग का चाय नाश्ता हो गया है। चाय और पूड़ी बनी थी, आप सभी ने देखा ही नाश्ते में। तो चाय पूड़ी बनी थी, मैंने भी पी खा लिया है और इनके पापा ने, माही के पापा ने भी खा खा पी चुके हैं और अभी अभी कहीं जाने के लिए निकल पड़े हैं। और यहाँ पे देखिए ये बाबू मेरा पैर पकड़ के खड़ा हो रहा है, उधर नैन्सी बैठी है, इधर माही बैठी है और इधर मैं बैठी हूँ। तो अभी नहाना है, अब चाय पानी में कर लेती हूँ, फिर नहाती रहती हूँ आराम से, क्योंकि छोटा सा बच्चा है, अगर नियम इतना ज़्यादा करूँगी तो फिर नहीं कर पाऊँगी, भूखे मर जाऊँगी। और ब्लॉग भी आज का बड़ा हो गया है, तो आप सभी को अब मिलती हूँ कल के ब्लॉग में। नमस्कार, thank you.